Hello students and welcome to the class. ठीक है बच्चों, आज का क्लास शुरू करते हैं। आज हम IUPAC में अगला लेक्चर देखेंगे और शायद थ्योरी वाइज ये आज IUPAC का आखिरी लेक्चर भी होगा। पहले हम समझते हैं कि क्या-क्या हमने पढ़ा है और हमें अभी आज क्या पढ़ना है। अभी तक हम लोगों ने पढ़ा पहले लेक्चर में, कितने लेक्चर हुए अभी तक? अभी तक हमने इसका चार लेक्चर देखा है। पहले लेक्चर में आपने देखा कि अल्केन का नाम कैसे रखते हैं, word root, prefix, prefix, suffix क्या होता है। दूसरे केस में कुछ साइक्लिक कंपाउंड देखे और इसी को हमने आगे बढ़ाया। तीसरे टॉपिक पे, तीसरे क्लास में हमने देखा कि डिफरेंट डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप के नाम क्या होते हैं, ये हमने तीसरे क्लास में देखा था। चौथे क्लास में हमने देखा था कि पॉलीफंक्शनल कंपाउंड, अगर किसी कंपाउंड में एक से ज़्यादा एक से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप होता है तो उसका नाम कैसे रखते हैं। और आज के इस क्लास में हम देख रहे हैं structural formula from IUPAC name. अभी तक आपने ये देखा था कि आपको एक कंपाउंड दे दिया, स्ट्रक्चर दे दिया, इसका नाम बताइए। अब इसका उल्टा करेंगे, इस बार करेंगे क्या? इस बार करेंगे कि आपको एक स्ट्रक्चरल फॉर्मूला दिया रहेगा और उस स्ट्रक्चरल फॉर्मूले से, उस स्ट्रक्चरल फॉर्मूले से आपको IUPAC name लिखना होगा। तो यहाँ पर क्या होगा कि अब हम फॉर्मूला देंगे और वहाँ पर नाम लिखेंगे। Let's start कि इस क्लास में एक छोटे से एग्जाम्पल से शुरू करते हैं और उसकी मैं थ्योरी साथ साथ पढ़ाता जाता हूँ। एक हम छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए एक कंपाउंड है three chloro three four dimethyl pentane pent one ene two ol. थोड़ा सा बड़ा नाम हो गया है, लेकिन मैं प्रयास कर रहा हूं कि इस एक ही एग्जाम्पल से इसके जो छः पॉइंट्स हैं उन छः पॉइंट्स को हम कंस्ट्रक्ट समझ जाएं। कंपाउंड का नाम लिखा है three chloro three four dimethyl pent one ene two ol. क्या क्या काम करेंगे? पहला स्टेप, सबसे पहले लॉन्गेस्ट कार्बन चेन बनाएंगे, लॉन्गेस्ट Carbon chain. Longest carbon chain जो है वो आएगा आपके कहाँ से आएगा, वर्ड रूट से आएगा। तो वो आएगा आपके वर्ड रूट से, और यहाँ पर आपका वर्ड रूट है ये वाला पेंट। तो यहाँ पर पेंट आ गया। तो पहला काम ये करेंगे कि एक पाँच कार्बन का स्केल्टन बना लेंगे, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। पहला काम किया आपने, लॉन्गेस्ट कार्बन चेन ले लिया, ठीक है। दूसरा काम, हम दोनों तरफ से नंबरिंग करेंगे, ठीक है, नंबर फ्रॉम आइदर साइड, दोनों तरफ से नंबर करके देखेंगे, ठीक है। इसको और एक स्टेप में आते हैं। अब हम लोग क्या क्या लेंगे, सबसे पहले देखा जाता है प्राइमरी सफिक्स। प्राइमरी सफिक्स क्या होता है? प्राइमरी सफिक्स होता है आपका डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड, ये आपका होता है प्राइमरी सफिक्स। सफिक्स मतलब जो नाम के बाद लगाते हैं, तो प्राइमरी सफिक्स होता है अनसैचुरेशन। तो यहाँ पर है भाई इन है और वन इन है, यानी पहले ही कार्बन पे डबल बॉन्ड है, तो ये सिंगल बॉन्ड हटाकर यहाँ पर लगा लीजिए डबल बॉन्ड। यहाँ भी लगा सकते थे, यहाँ भी लगा सकते थे, तो फिर नंबरिंग उधर से होगी। और अब ये आपका कार्बन नंबर वन हो गया, जहाँ आपने इस कार्बन पे लगा दिया तो ये कार्बन नंबर वन हो गया, one two three four five, one two three four five. तो पहला था कि लॉन्गेस्ट कार्बन चेन बनाना है वर्ड रूट से, वो आपने बना लिया। दूसरा केस, दूसरे केस में दोनों तरफ से नंबरिंग करनी थी, तो हमने पहले आपका प्राइमरी सफिक्स बनाया। प्राइमरी सफिक्स आपका होता है, प्राइमरी सफिक्स होता है आपका डबल बॉन्ड, तो डबल बॉन्ड बना लिया। उसके बाद क्या करना है, प्राइमरी सफिक्स के बाद आपको बनाना है primary functional group. Primary functional group identify करना है, वो फंक्शनल ग्रुप जिसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है, हाईएस्ट है, तो वो है ओल। ओल किसका होता है? अल्कोहल का होता है। किस कार्बन पे लगा है? दो नंबर पे, तो एक दो, तो यहाँ पर OH, ये देखिए इसका पोजीशन भी बता रहा है। तो हमने क्या किया, सबसे पहले लॉन्गेस्ट कार्बन चेन बनाया जो आपका वर्ड रूट से आया, वर्ड रूट से हमने पांच कार्बन का स्केलेटन बना दिया। दूसरा काम क्या किया, दूसरा काम करेंगे कि जब आप प्राइमरी सफिक्स लगा देंगे तो दोनों तरफ से नंबरिंग करके देख लेंगे। तो प्राइमरी सफिक्स यहाँ पे लगाया, दोनों तरफ से नंबरिंग कर ली, जिधर से आपका नंबर वन है उधर से हम अब शुरू कर रहे हैं। प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप देखा, और प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप के बाद अब आते हैं आप सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप।
Secondary functional group and prefix. Secondary prefix क्या होता है? कंपाउंड एलिसाइक्लिक है, मतलब ओपन चेन है कि साइक्लिक है, ठीक है। तो यहाँ पर कोई साइक्लो वर्ड नहीं लगा है, इसलिए हमें उसके लिए परेशान नहीं होना है। यहाँ पर हमको देखना है सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप प्रीफिक्स और सब्स्टिट्यूएंट्स के बारे में ध्यान रखना है कि आपका सब्स्टिट्यूएंट्स कौन-कौन सा है। तो यहाँ पर आपका सब्स्टिट्यूएंट है, एक तो है तीन नंबर कार्बन पे क्लोरो, तो एक तीन नंबर कार्बन वन टू थ्री, इस तीन नंबर कार्बन पे क्लोरो बैठा दीजिए। और साथ ही साथ है तीन और चार पे मिथाइल मिथाइल, तो यहाँ पर एक सी एच थ्री ग्रुप है और एक सी एच थ्री ग्रुप आप, आपका यहाँ पर है, ठीक है। यहाँ तक ही स्ट्रक्चर बन जाता है। और आखिरी स्टेप में होता है सिर्फ क्या कि add hydrogen to each carbon to complete its tetravalency. बस यही आज की क्लास में यही बोर्ड अगर आप सही से समझ लेंगे ना तो कभी इस तरह के सवाल गलत नहीं होंगे, जो जिसमें आपके पास स्ट्रक्चर दिया हुआ हो, मतलब नाम दिया हुआ और आपको स्ट्रक्चर बताना है। तो हम लोगों ने पहला काम किया कि सबसे पहले वर्ड रूट पकड़िए, कितने कार्बन का कंपाउंड होगा। तो यहाँ पर हमने देखा वर्ड रूट पकड़ा पेंट, कितने कार्बन का कंपाउंड है, ये था आपका पाँच कार्बन, तो हमने पाँच कार्बन का स्केलेटन बना दिया, ठीक है। दूसरा स्टेप आप पकड़िए, दूसरा स्टेप इसको छोड़िए, सीधे तीसरे पे आइए। तीसरा स्टेप है कि प्राइमरी सफिक्स को पकड़ना है। प्राइमरी सफिक्स क्या होता है? डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, वो देख लिया हमने, एक नंबर पे ईन है, ठीक है। उसके बाद आप दोनों तरफ से नंबरिंग कर सकते हैं, तो जिधर से इस, इसको वन ईन मिला वो पकड़ लिया। उसके बाद प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप, फिर सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप, और उसके बाद लास्ट स्टेप में क्या करना होता है, जहाँ जहाँ कार्बन के पास हाइड्रोजन नहीं है वहाँ वहाँ कार्बन को हाइड्रोजन दे देना है। तो यहाँ पर इसके पास हाइड्रोजन है, तीन हाइड्रोजन की कमी है, तो यहाँ तीन हाइड्रोजन दे दिए, ठीक है, और यहाँ भी हाइड्रोजन दे दिया। ये तरीका है, ठीक है। अब इस तरह से मत बनाइएगा, अब आप बड़े हो गए हैं, क्लास टेंथ में नहीं पढ़ते हैं, इसका कंडेंस्ड फॉर्मूला बनाइए। अरे अरे गलत हो गया, यहाँ पे इस तरह से बनाइएगा, C H two double bond C H O H C C H three C L C H C H three थोड़ा इस तरह से, तो हाइड्रोजन इस तरह से दिखेगा। तो ये फाइनली आपका स्ट्रक्चर है। पहला वर्ड रूट, ठीक है, पहला वर्ड रूट, फिर प्राइमरी सफिक्स, फिर numbering, primary functional group, secondary functional group, tetravalency पूरा कर लेंगे। ये छह स्टेप हैं, ये छह स्टेप अगर आप कर लेंगे तो किसी भी कंपाउंड का नाम आप बहुत आसानी से लिख ले जाएंगे। तीन चार पाँच मैं एग्जाम्पल कराता हूँ तो मुझे लगता है इससे आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगी, इसको नोट कर लीजिए। अगला एग्जाम्पल है four hydroxy, four hydroxy three methyl, four hydroxy three methyl pent two ene al. एक आपके पास मैंने स्ट्रक्चर दिया है, कंपाउंड का नाम दिया है, यहाँ से स्ट्रक्चर बताना है। तो मैं साइड में ना इसका शॉर्टकट लिख लेता हूँ, क्या क्या आपको देखना है। सबसे पहले देखिएगा वर्ड रूट, ठीक है, उसके बाद क्या देखिएगा, सबसे पहले देखिएगा वर्ड रूट, वर्ड रूट के बाद देखिएगा प्राइमरी प्रीफिक्स, थोड़ा सा हम चेंज कर दे रहे हैं। इसके बाद देखिएगा कि प्राइमरी प्रीफिक्स क्या है, ठीक है, प्राइमरी प्रीफिक्स। फिर करिएगा नंबर कार्बन चेन को, नंबर दी कार्बन चेन। उसके बाद चौथे में क्या करिएगा, प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप, और फिर है secondary functional group, substituent, ETC. ये पांच स्टेप याद रखिए। पहला स्टेप वर्ड रूट, दूसरा step primary prefix, primary prefix में आएगा डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड, आपका अनसैचुरेशन है कि नहीं, कि वो सैचुरेटेड कंपाउंड है। तीसरा step number the carbon chain, दोनों तरह से नंबर करके देख लीजिएगा। चौथा स्टेप आपका प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप, फिर सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप, और छठा स्टेप जो है वो हाइड्रोजन जो है, जहाँ जहाँ हाइड्रोजन कम है वहाँ वहाँ हाइड्रोजन बना लीजिए, ठीक है। अब हम इस कंपाउंड को देखते हैं। पहला स्टेप है वर्ड रूट, पहला स्टेप है वर्ड रूट। वर्ड रूट पकड़िए तो यहाँ पर आया पेंट, इसका मतलब पांच कार्बन का कंपाउंड ले लिया गया पेंट। उसके बाद है प्राइमरी प्रीफिक्स, तो दो नंबर कार्बन पे साहब एक दो, दो नंबर कार्बन पे डबल बॉन्ड है। फिर कह रहा है एक दो तीन चार पाँच, देखिए ये दोनों साथ साथ ही चलेंगे। नंबर दी कार्बन चेन आप नंबर कर दीजिए, यहाँ दो नंबर पे प्राइमरी प्रीफिक्स हमने लगा दिया। उसके बाद हमने कहा कि आप ऐसा करो कि मुझे प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप से मिलाओ, तो प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप लगा है अल। अल किसका होता है? अल्डिहाइड का होता है। और ये एक ऐसा ग्रुप है जो हमेशा टर्मिनल पोजीशन पे लगता है। जब ये हमेशा टर्मिनल पोजीशन पे लगता है, जब ये हमेशा टर्मिनल पोजीशन पे लगता है तो एक minute, C double bond O H होगा, वो एसिड था, तो टर्मिनल पोजीशन पे इसको लगा दिया। तो हमने वर्ड रूट का काम कर लिया, हमने प्राइमरी प्रीफिक्स देख लिया, हमने प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप देख लिया। अब हमको आइडेंटिफाई करना है जो सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप है, हमारे सब्स्टिट्यूएंट्स हैं, ठीक है, हमारा प्राइमरी प्रीफिक्स है, तो कहीं भी साइक्लो लगा नहीं है तो साइक्लो को छेड़ छोड़ दिए। अब हमको देखना है कौन कौन सा है। तीन नंबर पे मिथाइल है और चार नंबर पे हाइड्रोक्सी है, तो वन टू थ्री, तो यहाँ मिथाइल और यहाँ हाइड्रोक्सी, तो ये आपका स्ट्रक्चर हो गया। लास्ट स्टेप में जहाँ जहाँ हाइड्रोजन की कमी है वहाँ वहाँ हाइड्रोजन बैठाना है। इसमें तो कोई कमी नहीं, दो हाथ यहाँ, एक हाथ यहाँ, एक हाथ यहाँ, चार पूरा हो गया। यहाँ दो, एक तीन, एक यहाँ पर हाइड्रोजन की कमी है, यहाँ पर दो, एक तीन, एक चार, इसका भी पूरा हो गया। इसमें एक हाइड्रोजन की कमी है, तो ये आपका स्ट्रक्चर हो गया। इस स्ट्रक्चर को आप इस तरह से देखेंगे कि सी एच ओ है आपका, ये ग्रुप सी एच ओ ग्रुप है, यहाँ पर है सी एच थ्री, फिर सी एच ओ एच। अगर उधर से बना दें तो कैसा होगा, देखिए C H three C H O H, इधर से बना रहे हैं, आप इधर से भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर C C H three double bond C H C H O one two three four five, दो नंबर पे ईन था, दो नंबर पे ईन था, फिर चार पे हाइड्रोक्सी होगा, तीन पे मिथाइल होगा, एक पे अल होगा, ये स्ट्रक्चर हो गया। तो ये कॉन्सेप्ट हमने समझ लिया कि किस तरह से एक कंपाउंड का नोमेनक्लेचर हम करते हैं, किसी तरह से एक नोमेनक्लेचर दिया हुआ कंपाउंड, नेम दिया हुआ कंपाउंड का हम स्ट्रक्चर देखते हैं। ठीक है, इसको नोट कर ले। अगला है three chloro but two ene one ol. अब हम जल्दी जल्दी करते हैं। पहला काम करिए वर्ड रूट, तो चार कार्बन का वर्ड रूट है, एक दो तीन चार। ठीक है, हमारा जो प्राइमरी प्रीफिक्स होता है वो होता है डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड संयोग, इसमें भी डबल बॉन्ड है दो नंबर पे, तो एक दो, तो अब नंबरिंग इधर से कर दे रहे हैं, एक दो तीन चार। यहाँ पर क्या रहा है, डबल बॉन्ड बैठा दीजिए, बैठा दीजिए। उसके बाद क्या रहा है कि प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप को आइडेंटिफाई करिए। प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप आपका ये है जो सफिक्स में लगता है लास्ट में, उसमें कह रहा है एक नंबर पे ही ओ एच है, तो बहुत अच्छी बात है, बधाई हो, एक नंबर पे आपने ओ एच बैठा दिया, तो ये काम हो गया। उसके बाद ये वर्ड रूट तो पहले ही पकड़ लिया, उसके बाद आपको बस देखना है सब्स्टिट्यूएंट, तो ये स्ट्रक्चर होगा। ठीक है, ये आपका स्ट्रक्चर होगा, नोट कर लीजिए। अगला एग्जाम्पल है three methyl फोर ऑक्सो पेंटेनल। ठीक है, तो जल्दी जल्दी करते हैं। सबसे पहले वर्ड रूट पकड़ेंगे। वर्ड रूट है पाँच कार्बन का, फिर से पाँच कार्बन, एक दो तीन चार पाँच। पहला काम क्या, वर्ड रूट पकड़ लिए। नंबरिंग इधर से भी कर सकते हैं, इधर से भी कर सकते हैं। प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप देखा हमने पेंटेनल, प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप देखा हमने, यहाँ पर अल देखा। जब यहाँ पर अल देखा इसका मतलब एक नंबर कार्बन पर आपका आता है अल्डिहाइड। हम चलिए इसी को मान लेते हैं। ये अब आपका एक नंबर कार्बन है, एक दो तीन चार पाँच, ये एक नंबर कार्बन है। चार नंबर पे ऑक्सो है। ऑक्सो किसका होता है? तो हमने वर्ड रूट देख लिया, नंबरिंग कर ली, प्राइमरी प्रीफिक्स तो था नहीं इस केस में, प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप देख लिया। अब सिर्फ सब्स्टिट्यूएंट देखना है। तीन नंबर पे मिथाइल है, एक दो तीन, एक दो तीन, यहाँ पर आपने मिथाइल देख लिया, यही आपका स्ट्रक्चर है। अच्छा, चार नंबर पे ऑक्सो था, ऑक्सो किसका होता है? कीटोन का होता है, तो चार नंबर पे आपने ऑक्सो बना दिया। अब जहां पर हाइड्रोजन की कमी है, मैं इतना समझदार आप लोगों को समझ रहा हूं या बन गए हैं आप लोग, जहां जहां हाइड्रोजन कम होगा उतना हाथ गिन लीजिएगा। ये जैसे देखिए डबल हाथ है, इसके पास नहीं मत दीजिएगा, इसको तीन दे दीजिएगा, इसको एक दीजिएगा, इसको दो दीजिएगा, इसको मत दीजिएगा। ठीक है, क्लियर है। ये चौथा एग्जाम्पल था। पांचवा एग्जाम्पल है four amino three chloro butane two ol, four amino three chloro butane two ol. तो जब इसका नाम देखेंगे तो सबसे पहले वर्ड रूट पकड़ेंगे। वर्ड रूट है चार कार्बन का, तो एक दो तीन चार। उसके बाद हम देखेंगे प्राइमरी प्रीफिक्स तो है नहीं यहाँ पर, भाई सिंगल बॉन्ड है, ठीक है। तो अब हम इसका नंबरिंग कर दिए वन टू थ्री फोर। आपका primary functional group, primary functional group O H है, दो नंबर पे ओ एच बैठा देना मेरे दोस्त। उसके बाद क्या कह रहा है, उसके बाद कह रहा है कि तीन नंबर पे क्लोरो बैठाना, चार नंबर पे एमीन बैठाना, हो गया स्ट्रक्चर। इतने समझदार हैं कि हाइड्रोजन बैठा लेंगे। तो हमने सबसे पहले क्या किया, वर्ड रूट पकड़ा। वर्ड रूट में चार कार्बन था, वर्ड रूट में चार कार्बन था, उसको पकड़ने के बाद हमने क्या किया, उसके बाद दोनों तरफ से नंबरिंग कर सकते थे। देखा कोई प्राइमरी प्रीफिक्स है क्या, नहीं है, अल्केन ही है, सारे कंपाउंड सिंगल बॉन्ड है। अगर डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होता तो उसका पोजीशन पहले बैठा देते। उसके बाद क्या करते, प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप पकड़ते। प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप इस केस में आ रहा है अल्कोहल, अल्कोहल को बैठाना था दो नंबर कार्बन पे, बैठाया दो नंबर कार्बन पे। उसके बाद क्या करना था, उसके बाद कहना था कोई सब्स्टिट्यूएंट है तो बताओ, तो कहा तीन नंबर पे क्लोरो है, चार नंबर पे एमिनो है। तीन पे बैठाया क्लोरो, चार पे बैठाया एमिनो, स्ट्रक्चर बन गया। ठीक है, नोट कर लीजिए। अगला एग्जाम्पल है फाइव फॉर्माइल। अगला एग्जाम्पल है five formyl three oxo Pentanoic acid, five formyl three oxo pentanoic acid. पहला काम था वर्ड रूट पकड़ना, पेंटेनोइक एसिड पांच कार्बन का हमने बना लिया। ठीक है, कोई यहाँ पे प्राइमरी सफिक्स नहीं है, मतलब डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड नहीं है। और हम अब आते हैं अपने सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शनल ग्रुप में, तो वो है प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप, इस केस में एसिड। तो यहाँ पर हमने एसिड बना लिया। ठीक है, तो जब ये एसिड बना लिया, अब हम प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप और नंबरिंग एक साथ कर लेते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। तो हमने कार्बन को नंबर भी कर दिया, प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप भी है। अब बचता है सिर्फ आपका सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप है क्या, तीन नंबर पे ऑक्सो है, तो वन टू थ्री, तीन नंबर पे ऑक्सो है। पाँच नंबर पे फॉर्माइल है, फॉर्माइल किसका प्रीफिक्स है, फॉर्माइल एल्डिहाइड का प्रीफिक्स है, तो यहाँ पर ये सी एच ओ लगा दीजिए। तो ये स्ट्रक्चर है, इतने समझदार हैं ना कि हाइड्रोजन बैठा सकें, बैठा लीजिएगा। ये आपका स्ट्रक्चर हो गया। अगला एग्जाम्पल है three bromo, three bromo two methyl. अगला एग्जाम्पल है three bromo two methyl hexane dinitrile, hexane dinitrile. एक एक स्टेप चलते हैं। सबसे पहले वर्ड रूट तो छः कार्बन का है भाई, तो छः कार्बन बना लो, एक दो तीन चार पाँच। कहीं से कोई डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड नहीं है। डाइनाइट्राइल की बात हो रही है और इसका नंबर नहीं बताया गया है। नाइट्राइल कौन सा ग्रुप है? नाइट्राइल आपका साइनाइड ग्रुप है। साइनाइड एक ऐसा ग्रुप है, नाइट्राइल ग्रुप जो है साइनाइड, ये एक ऐसा ग्रुप है जो हमेशा आखिरी में लगता है। तो जहां हमने कहा डाइनाइट्राइल, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब आपके पास दो साइनाइड ग्रुप है, दो साइनो ग्रुप है, और इसकी नंबर की बात इसलिए नहीं की जाती है, टर्मिनल पोजीशन पर दो ही लगा है, तो एक पहले में एक आखिरी में, एक ड्राइवर की बोगी एक गार्ड की बोगी। तो बनाइए ड्राइवर की बोगी और गार्ड की बोगी। ये आपकी ड्राइवर की बोगी है, ये आपकी गार्ड की बोगी है। तो आगे पीछे डाइनाइट्राइल आपने लगा दिया। तो हमने वर्ड रूट देख लिया, नंबरिंग तो ये होगा वन टू थ्री फोर, ओ, ओ, एक कार्बन कम बन गया, one two three four five six, ठीक है साहब, फाइव सिक्स। ये आपका हो गया हेक्सेन डाइनाइट्राइल में। अब देखना है तीन नंबर में मिथाइल है, एक दो तीन, यहाँ मिथाइल है, दो नंबर पे ब्रोमो है, और इतने समझदार हैं कि हाइड्रोजन बैठा ले जाएंगे तो बैठा लीजिए। अगला है four formyl cyclohexane carboxylic acid. तो फिर से वर्ड रूट तो देखा, लेकिन यहाँ पर ध्यान से देखिएगा एक साइक्लो वर्ड भी लगा है। इसका मतलब क्या है, आपके पास इस बार प्राइमरी प्रीफिक्स भी है। तो हम लोग सीधे छः कार्बन का नहीं बनाएंगे, हमने बनाना है, हम बनाएंगे छः कार्बन का रिंग स्ट्रक्चर। ठीक है, हेक्सीन नहीं है, हेक्साइन नहीं है, इसलिए इस बात की तसल्ली है कहीं भी double bond triple bond compound में नहीं है। नंबरिंग आप किधर से भी कर सकते हैं, लेकिन हेक्सेन कार्बोक्सिलिक एसिड है तो साहब कार्बोक्सिलिक एसिड तो एक नंबर कार्बन पे ही लगा होगा, तो यहाँ पर हमने बैठा दिया इसके चार नंबर, यानी एक दो तीन चार पाँच छः, चार नंबर पे फॉर्माइल ग्रुप है। हमने अभी तक क्या क्या कर दिया, वर्ड रूट कर दिया, प्राइमरी प्रीफिक्स लगा दिया, प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप लगा दिया। अब हमको लगाना है सिर्फ सब्स्टिट्यूएंट, और यहाँ पर फॉर्माइल यानी सी एच ओ एल्डिहाइड की प्रायोरिटी जो है कार्बोक्सिलिक एसिड से कम होती है, इसीलिए ये प्राइमरी प्रीफिक्स है और प्राइमरी ना होकर सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप है, इसलिए यहाँ पर लग गया, कंपाउंड बन गया। ठीक है, चलिए आज का आखिरी example, last example of the day, three methyl two methylene but three ene oic acid. आज का आखिरी एग्जाम्पल है three methyl two methylene but three ene oic acid. तो इस एग्जाम्पल को समझना है। सबसे पहले तो हमने देखा वर्ड रूट, तो चार कार्बन बनाया, एक दो तीन चार, चार कार्बन बना लिया, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिर इसमें नंबरिंग करके वन टू थ्री, यानी इस वाले कार्बन पे तो डबल बॉन्ड बैठाना ही पड़ेगा, यानी आपका ये वर्ड रूट हो गया, और ये वन टू थ्री हमने लिखा ना, वन टू थ्री फोर, चार कार्बन नंबरिंग भी हो गई। अब हम आते हैं अपने प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप के पास, जो कि है एक एसिड, वो एक नंबर कार्बन पे लगेगा तो C double bond O O H, तो ये स्ट्रक्चर बन गया। तो हमने क्या क्या कर लिया, वर्ड रूट कर लिया, प्राइमरी प्रीफिक्स, ठीक है, नंबर दी चेन, प्राइमरी जो आपका डबल बॉन्ड है वो हमने लगा दिया, नंबर द चेन, चेन को नंबर हमने कर लिया। अच्छा, एक मिनट, प्राइमरी प्रीफिक्स नहीं होगा, प्राइमरी सफिक्स, भाई पूरे क्लास में सही कर लीजिएगा, गलत लिखा गया था। प्राइमरी सफिक्स है, कार्बन चेन की नंबरिंग कर दी, प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप भी आइडेंटिफाई कर लिया। अब सिर्फ बचते हैं सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप और सब्स्टिट्यूएंट। कोई है क्या? तीन नंबर पे मिथाइल है, तो मिथाइल तो लगा लिया, ये वाला ग्रुप कभी देखा नहीं था, ये मिथिलीन कौन सा ग्रुप है, मिथाइल तो होता है। तो याद रखिएगा, अल्केन से एक हाइड्रोजन हटाते हैं तो बनता है अल्काइल ग्रुप। उसी तरीके से जब अल्कीन से एक हाइड्रोजन हटाते हैं तो बनता है अल्किनाइल ग्रुप। ठीक है, अल्केन से बनता है अल्काइल ग्रुप, अल्कीन से बनता है अल्किनाइल ग्रुप। तो ये साहब आपका बन जाएगा अल्किनाइल, एक नंबर दो नंबर अल्किनाइल ग्रुप। तो ये है मिथिलीन।
ठीक है, तो ये आपका कंपाउंड हो गया। ठीक है, इस तरह से आप हाइड्रोजन बैठा दीजिएगा। This was all for the day. इस क्वेश्चन में हमने क्या किया, इस क्वेश्चन में हमने ये किया, इस क्वेश्चन में वर्ड रूट बताया चार कार्बन का, तीन नंबर पे डबल बॉन्ड बनाया, नंबरिंग की, नंबरिंग करने के बाद कार्बोक्सिलिक एसिड है वो लिखा, तीन नंबर पे मिथाइल लिखा। बस एक नई बात थी टू मिथिलीन, अभी तक किसी भी क्वेश्चन में मैंने ये बात नहीं बताई थी। ठीक है, तो इस तरह से आज के क्लास में बच्चों हमने देखा है कि अगर आपके पास IUPAC name दिया रहेगा तो IUPAC name से आप फंक्शनल ग्रुप स्ट्रक्चर कैसे बनाएंगे। अभी तक हम क्या देख रहे थे, स्ट्रक्चर्स दिया था, वहाँ से नेम बताना था। ठीक है, कभी-कभी ऐसा भी होगा, एग्जाम्पल आपको देता हूँ, कभी-कभी ऐसा भी होगा कि नाम ही उटपटांग आ जाएगा। जैसे एग्जाम्पल देखिए, इसको एक बार नोट कर लीजिए, अगर नहीं किया तो बीच में वीडियो पॉज करके आप लोग नोट वोट कर लिया करिए। एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, एक बार मैं क्लास में पढ़ा रहा था तो मैंने बोर्ड पर लिख दिया कि फोर मिथाइल पेंटेन, ये स्ट्रक्चर बनाने के लिए साधारण से स्ट्रक्चर, बच्चों ने हाथ उठा लिया, लो भाई चलो एक दो तीन चार पाँच, और कोई प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप है नहीं, चार नंबर मिथाइल है तो नंबरिंग कर लिए one two three four five, इसके चार नंबर मिथाइल है तो यहाँ मिथाइल लगा दी, बस यहीं पे बात फंस गई। जब भी कभी स्ट्रक्चर बना लीजिए अपनी तसल्ली के लिए, एक बार वेरीफाई कर लीजिए कि अगर ये स्ट्रक्चर दिया होता तो क्या हम इसी नाम पे पहुंचते। ये क्रॉस चेक है, डबल क्रॉस है, ये कर लेंगे तो आप दोनों तरह से चेक कर लेंगे आपने सही किया है गलत किया है। जैसे अगर आपको कंपाउंड मिल जाए फोर मिथाइल पेंटेन, ये गलत नाम है, इसका नाम होता, इस स्ट्रक्चर का होता one two three four five, ठीक है, one two three four five, तो इसका नाम होना चाहिए था टू मिथाइल पेंटेन, ये होना चाहिए था two methyl pentane. Four methyl pentane correct IUPAC name नहीं है, इसीलिए इसका कोई स्ट्रक्चर ही नहीं होगा। जैसे मैं किसी को बोल दूं कि बारह हज़ार बारह सौ बारह लिखिए, जब इसको आप काउंट करिएगा, मैंने आपसे कहा है बारह हज़ार बारह सौ बारह, तो इसको काउंट करिएगा तो ये बारह हज़ार नहीं, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, एक लाख इक्कीस हज़ार दो सौ बारह हो गया। तो जब बारह हज़ार बारह सौ बारह लिखिएगा तो ऐसा कोई नंबर ही पॉसिबल नहीं है। ठीक उसी तरीके से फोर मिथाइल पेंटेन कोई नंबर पॉसिबल नहीं है। तो मेरा बच्चों से ये सजेशन है कि जब कभी भी आप एक बार स्ट्रक्चर बना लें तो फिर से रिवर्ट कर लें, मतलब क्या है, फिर से एक बार क्वेश्चन जो है एक बार उसका नाम लिखने का प्रयास करिए, एक बार ये ट्राई करिएगा तो फिर ये भी वेरीफाई हो जाएगा, अगर ये स्ट्रक्चर मिलता तो नाम यही आता है, इसका मतलब सही काम कर रहे हैं। ठीक है, so this was all for the day, ये आज के लिए था। तो अब हम लोगों ने इस टॉपिक में आज का ये लेक्चर देखा, which is coincidentally the fifth lecture of the topic. इस टॉपिक का पांचवा लेक्चर है।
ठीक है, आज के क्लास में हम लोगों ने क्या देखा, क्या टेक अवे है। आज के क्लास में हमने देखा कि कोई अगर आपके पास IUPAC name दिया रहेगा तो वहाँ पे स्ट्रक्चर कैसे बनाएंगे। छः काम करेंगे। पहला काम वर्ड रूट, कितने कार्बन चेन का है वो पकड़ लीजिए। दूसरा काम, क्या कोई डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड है आपके पास, प्राइमरी सफिक्स है क्या, वो करते वक्त नंबरिंग कर लीजिए, किधर से नंबरिंग कर सकते हैं। उसके बाद क्या करना है कि जो आपका प्राइमरी फंक्शनल ग्रुप है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, अल्कोहल है, वो बना लीजिए। उसके बाद जो बचे खुचे हैं सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप है वो बना लीजिए। और इतने समझदार तो हैं ही कि हाइड्रोजन बना ले, तो हाइड्रोजन बनाकर ये काम कर लीजिएगा। तो this was all for the day, thank you very much. बहुत अच्छा लगा आप लोगों के साथ इस तरह से वीडियोज़ में आप लोगों के लिए वीडियो बना बना कर भेजता हूँ और आप लोग बच्चों इसको देख रहे हैं तो मुझे और भी अच्छा लगता है। एक अपील है कि अगर आपको अभी भी ये टॉपिक समझने में दिक्कत हो रही है तो पीछे के लेक्चर्स को एक से ज़्यादा बार देखिए, दो बार तीन बार देखिए। अब इसके अलावा कुछ बचता नहीं है। ये कॉन्सेप्ट्स अगर आप समझ जाएंगे तो आप किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का नाम लिख लेंगे, किसी भी दिए हुए नाम का स्ट्रक्चर बना लेंगे। तो इस तरह से हम लोग इसका भी स्ट्रक्चर्स बना रहे हैं, ठीक है। सो आप लोगों से अपील है कि इन वीडियोस को ध्यान से देखिए। हमारी पूरी टीम इसको बनाने के लिए बहुत मेहनत करती है, तो हमारी मेहनत जो है वो ज़ाया नहीं जानी चाहिए। लॉकडाउन है, इस समय को अपॉर्चुनिटी की तरह इस्तेमाल करना है। जैसे अभी मैंने कुछ दिन पहले एक कहानी पढ़ी थी कि भारत में एक सरदार जी हैं, पंजाब में रहते हैं, जो मधु हनी इसका बिजनेस करते हैं। उनका पूरे साल का बिजनेस जो है करीब सौ करोड़ का है। तो भाई पूरी दुनिया में लॉकडाउन आ गया, सबके धंधे काम धंधे चौपट हो रहे हैं, कम हो रहे हैं, नौकरियां जा रही हैं। अभी कल परसों मैंने पढ़ा कि रेनो ने पंद्रह हज़ार लोगों की नौकरियां कम कर दी इंग्लैंड में। तो उन्होंने इस सिचुएशन में अपॉर्चुनिटी देखी। क्या अपॉर्चुनिटी थी? अपॉर्चुनिटी देखी कि अभी वर्ल्ड में उन भारत से बड़ा जो एक्सपोर्टर है वो है चाइना। तो अब लोग चाइना से अपना सामान खरीदने से डर रहे थे, तो क्यों ना इस सिचुएशन को कैपिटलाइज कर लिया जाए और अपने बिजनेस को बढ़ा लिया जाए। उसी तरीके से ये लॉकडाउन है, हो सकता है कुछ बच्चे उतनी गंभीरता से नहीं पढ़ रहे होंगे, लेकिन आपको अपने आप को कंट्रोल करके उतने अच्छे से पढ़ लेना है कि इस सिचुएशन में ज़्यादा काम कर लें, ठीक है। This was all for the day, thank you very much. और एक फॉर्मल सी अपील, जिन बच्चों ने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम और अच्छे वीडियोस बना के आएँ, ठीक है। Thank you very much, happy learning.